अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते हैं और रहना चाहते हैं फिट तो आज से ही अपना ये पांच आदेते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हैल प्लस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक य आपके लिए एक वीडियो स्रीज लेकर आये हैं जो आपके हेल्थ से जुड़ी सभी जानकारिया आप तक पहुचाती रहेगी बस आप बने रहे हैं हेल्थ प्लस के साथ सुभै की धूप बॉडी के लिए बहुत अच्छी होती है इससे सरीर को भरपूर मात्रा में विटामिन डी मिलती है जो हड्यों को मजबूत तो बनाती ही है साथ ही धूप सेकने से कई तरह की स्किन प्रॉब्लम भी दूर रहती है और तो और सकून भरी नींद के लिए भी धूप सेकना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे सरीर में मेलाटोनिन हार्मॉन पैदा होता है जो अच्छी नींद के लिए जरूरी माना गया है और थोड़ी देर धूप में बैठने से स्ट्रेस भी दूर होता है रोजाना 20-30 मिनट का समय जरूर निकालें वर्काउट करने के लिए यकीन मानिये इससे आप न सिर्फ बॉडी को फिट रख सकते हैं बलकि अपनी उम्र के भी कई साल बढ़ा सकते हैं वर्काउट का मतलब जिम जाकर घंटो पसीना बहाना नहीं होता बलकि घर के नॉर्मल कामकाज से भी आसानी से खुद को फिट रखा जा सकता है तो योग, रशी कूदना, पैदल चलना जैसी कई एक्टिविटीज हैं जिनके लिए किसी भी तरह के इन्वेस्टमेंट की जरुट नहीं और इनके फायदे ही फायदे हैं कोलिस्टरॉल, डाइबेटीज, हार्ट प्रॉब्लम जैसी खतरनाग बीमारियों से अगर बचे रहना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी डाइट से ओईली, मसालेदार और जंक फूड को पूरी तरह से आउट कर दें चीनी वर नमक की मात्रा भी कम कर दें बिलकुल सिंपल फूड लें, यानि सादा भोजन करें जिससे बॉडी ही नहीं, माइंड भी फिट रहता है और एक जो सबसे जरूरी चीज फॉलो करनी है, वो है खाने का समय फिक्स करना बॉडी को हाइड्रेट रखने के साथ ही, सरीर के कई जरूरी फंक्शन के लिए भी पानी बहुत जरूरी है दिन भर में कम से कम 6-8 गलास पानी जरूर पियें गुनगुना पानी पीना और भी ज़्यादा फायदे मन्द होता है इससे पाचन तो सही रहता ही है, साथ ही मुटापा भी कंट्रोल किया जा सकता है आपके डेली रूटीन में नीन बहुत बड़ा रोल प्ले करती है और आपकी बॉडी और माइन को फिट रखने में भी अगर आपने सुकून भरी नीन ली हो, तो आप दिन भर फ्रेस और एनरजेटिक फील करते हैं किसी भी काम पर फोकस कर सकते हैं और आपकी नीन पूरी होने से आपका डाइजेशन भी सही रहता है तो अच्छी नीन के लिए बिस्तर पर जाने के बाद मोबाइल और टीवी जैसी चीजों का इस्तमाल ना करें अच्छी नीन लें और बहतर जिंदगे जीएं